हेलो दोस्तों, मैं अविराज त्रिवेदी आप सभी का स्वागत करता हूं विकास STUDY circle के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, पिछली बाल विकास की क्लास में हम लोगों ने एक महत्वपूर्ण टॉपिक समावेशी शिक्षा स्टार्ट किया था, जिसके अंतर्गत मैंने आप लोगों को समावेशी शिक्षा का अर्थ, समावेशी शिक्षा की परिभाषाएं जो कुछ महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिकों द्वारा दी गई उनके बारे में जानकारी दी। अतः समावेशी शिक्षा के अंतर्गत जो विशिष्ट बालक होते हैं, विशिष्ट बालकों में मैंने आप लोगों को प्रतिभाशाली बालक, सृजनात्मक बालक, इनके बारे में जानकारी प्रदान की। उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम लोग मंद बुद्धि बालक और वंचित बालकों के बारे में पढ़ेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए हुए वीडियो के साथ अंत तक जरूर बने रहें। ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है। समावेशी शिक्षा जैसा कि मैं पिछली दो क्लासों से बता रहा हूं, लेकिन आप लोगों का उस तरीके का रिस्पांस इन क्लासों पे नहीं है। खैर, उसकी कोई बात नहीं है, लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, जितने भी लोग पढ़ रहे हैं उनके लिए ये क्लासें बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और आपके यूपी टेट और यूपी पीआरटी में यहाँ से क्वेश्चन 110% बनना श्योर ही है। तो आज पढ़ेंगे दोस्तों हम लोग मंदबुद्धि बालक। मंदबुद्धि बालक कौन होते हैं, इनकी डिफिनीशन क्या है, इनकी विशेषताएं क्या होती हैं, इनकी शिक्षा व्यवस्था कैसी होनी चाहिए। अतः जो वंचित बालक होते हैं इनकी आईक्यू, इनकी बुद्धिलब्धि क्या होती है और इनकी शिक्षा व्यवस्था क्या होनी चाहिए, इनके सब के बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। तो दोस्तों बिना टाइम को वेस्ट किए अपनी क्लास को शुरू करते हैं। मंद बुद्धि बालक, मंद बुद्धि बालक, मंद बुद्धि बालक कौन होते हैं? क्रो एंड क्रो ने बोला है, क्रो एंड क्रो मनोवैज्ञानिक ने बोला है, ऐसे बालक जिनकी आईक्यू 70 से कम होती है उन्हें मंदबुद्धि बालक कहते हैं। जो क्रो एंड क्रो महोदय हैं, इन्होंने बताया है कि जो मंदबुद्धि बालक होते हैं इनकी आईक्यू यानी कि बुद्धि लब्धि 70 से कम होती है, वो मंदबुद्धि बालक कहलाते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं आप लोगों को इतनी चीज़ बिल्कुल अच्छे से क्लियर हुई होगी। आगे स्किनर ने बोला है, स्किनर ने बोला है ऐसे बालक एक जगह सीखे गए ज्ञान को दूसरी जगह प्रयोग करने में कठिनाई महसूस करते हैं। स्किनर ने बोला है कि जो मंद बुद्धि बालक होते हैं वो एक जगह सीखे गए ज्ञान को दूसरी जगह प्रयोग करने में कठिनाई महसूस करते हैं या दूसरी जगह प्रयोग ही नहीं कर पाते हैं, वो होते हैं मंदबुद्धि बालक। ये स्किनर ने बोला है। तो दोस्तों जैसा कि मैं आप लोगों को हर एक क्लास में बताता हूं कि आप लोगों को चाहिए कि जो ये मनोवैज्ञानिकों द्वारा डिफिनीशन दी गई हैं आप इनको एक जगह नोट कर लीजिए, तो आप लोगों को आसानी होगी आगे एग्जाम टाइम पढ़ने में। तो क्रो एंड क्रो ने बोला है कि ऐसे बालकों की आईक्यू या बुद्धिलब्धि 70 से कम होती है उन्हें मंदबुद्धि बालक कहते हैं। और स्किनर ने क्या बोला है मंदबुद्धि बालकों के संदर्भ में, ऐसे बालक एक जगह सीखे गए ज्ञान को दूसरी जगह प्रयोग करने में कठिनाई महसूस करते हैं, ये स्किनर ने बोला है। आगे देखेंगे मंदबुद्धि बालकों की विशेषता है। विशेषता क्या होती है इनकी, कैसे इनकी आप पहचान करेंगे।
ऐसे बालक असफलता से निराश हो जाते हैं। जो मंदबुद्धि बालक होते हैं ये असफल होने से निराश हो जाते हैं, असफलता से इनको निराशा महसूस होती है। तो दोस्तों ऐसे बालक जो होते हैं वो असफलता से निराश हो जाते हैं। आगे देखते हैं, ऐसे बालकों का आत्मविश्वास बहुत कम होता है। जो इनका आत्मविश्वास, सेल्फ मोटिवेशन होता है ऐसे बालकों का, मंदबुद्धि बालकों का, वो दोस्तों बहुत ही कम होता है। आगे देखते हैं, ऐसे बालक दूसरों की बजाय अपनी ज़्यादा चिंता करते हैं। दोस्तों जो मंदबुद्धि बालक होते हैं ये दूसरों की बजाय अपनी, ये अपनी खुद की चिंता करते हैं। दूसरा क्या कर रहा है इनको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन खुद के बारे में सेल्फ ज़्यादा सोचते हैं। तो ऐसे बालकों में खुद दूसरों की बजाय खुद की अपनी चिंता ज़्यादा रहती है। आगे देखते हैं, ऐसे बालक जीवन में समायोजन के दौरान कठिनाई महसूस करते हैं। दोस्तों जो मंदबुद्धि बालक होते हैं ये जीवन के साथ समायोजित नहीं हो पाते हैं, इन्हों कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है और ये समाज से के साथ सीधा इंटरेक्ट भी नहीं हो पाते क्योंकि इनका आईक्यू कम होता है। और ये एक रीज़न ये भी रहता है कि ये मिलना भी नहीं चाहते, थोड़ा समाज से दूर ही रहते हैं। तो ये होता है मंदबुद्धि बालक। आगे देखते हैं मंदबुद्धि बालकों के प्रकार। मंदबुद्धि बालकों के कितने प्रकार होते हैं इनके बारे में देखेंगे। सामान्यतः मंदबुद्धि बालकों के चार प्रकार होते हैं आईक्यू के आधार पर। आईक्यू के आधार पर, आईक्यू मतलब बुद्धिलब्धि के आधार पर मंदबुद्धि बालकों के चार प्रकार होते हैं। कौन-कौन होते हैं देखेंगे दोस्तों। पहला है जड़ बुद्धि, दूसरा है मूढ़ बुद्धि, तीसरा है मूर्ख बुद्धि, चौथा है सीमांत या हीन बुद्धि। आईक्यू क्या होती है इनकी देखेंगे। जो जड़ बुद्धि के जो जड़ बुद्धिहीन बालक होते हैं वो जीरो से पच्चीस, उनकी आईक्यू कितनी होती है जीरो से पच्चीस। और जो मूढ़ बुद्धि वाले बालक होते हैं उनकी आईक्यू होती है पच्चीस से पचास। और जो मूर्ख बुद्धि वाले बालक होते हैं उनकी आईक्यू होती है पचास से सत्तर। और जो सीमांत या हीन बुद्धि के बालक होते हैं उनकी आईक्यू कितनी होती है सत्तर से अस्सी। इसीलिए सामान्यतः मंद बुद्धि बालक ये इस आईक्यू वाले होते हैं, मूर्ख और या सीमांत बुद्धि वाले। जड़ और मूढ़ बुद्धि वाले तो बिल्कुल ही एक तरीके से मंद बुद्धि की श्रेणी में बिल्कुल निचले पायदान पे आते हैं। तो इसीलिए इनका आईक्यू सत्तर से कम बताया है कि जितने भी मंदबुद्धि बालक होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा जो सीमांत या सत्तर से अस्सी होती है सामान्यतः, लेकिन आईक्यू इनकी सत्तर, क्रो एंड क्रो ने मानी है कि सत्तर से नीचे आईक्यू वाले जितने भी होते हैं वो हमारे मंदबुद्धि बालक कहलाते हैं। मंदबुद्धि बालकों की इनको श्रेणी में रखा जाता है। आगे देखेंगे मानसिक मंदिता के आधार पर, मानसिक मंदिता के आधार पर जो मंदबुद्धि बालक होते हैं उनका आईक्यू क्या होता है देखेंगे। मानसिक मंदिता के आधार पर आईक्यू, तो पहला आता है साधारण मानसिक मंदता। पहला है साधारण मानसिक मंदता। साधारण मानसिक मंदता, इनमें आईक्यू कितना होता है ऐसे बच्चों का बावन से सड़सठ तक। जो साधारण मानसिक मंदता रखते हैं, जो साधारण मतलब नॉर्मल बिल्कुल ना के बराबर, उनकी आईक्यू कितनी होती है बावन से सड़सठ।
और जो अल्प मंद मानसिक मंदता वाले बालक होते हैं, अल्प जिनमें साधारण से थोड़ा ज़्यादा होता है, उनके आईक्यू कितनी होती है? छत्तीस से इक्यावन। और जो गंभीर मानसिक मंदता, जो थोड़ा ज़्यादा गंभीर रूप से मानसिक मंदता रखते हैं, उनकी आईक्यू कितनी बताई है? बीस से पैंतीस तक। और जो गहन मतलब पूरी तरीके से मानसिक मंद होते बालक होते हैं, उनकी आईक्यू बीस से कम बताई है। आप लोगों ने देखा होगा यहाँ सड़सठ लिखा है, सड़सठ। तो मंद बुद्धि बालकों की आईक्यू सत्तर से कम, यहाँ भी देखा होगा आप लोगों ने सत्तर से कम है। तो आप लोग ये याद रखना। पहली तो एक चीज़ ये ध्यान देने वाली है, जो मानसिक मंद बुद्धि बालक होते हैं उनकी आईक्यू सत्तर से कम हंड्रेड एंड टेन परसेंट होगी होगी। तो मैंने आप लोगों को यहाँ पे मानसिक मंदता के आधार पर जो मंद बुद्धि बालक होते हैं इनके बारे में बताया कि जो साधारण होते हैं नॉर्मल, उनकी आईक्यू कितनी होती है बावन से सड़सठ, जो अल्प उससे थोड़ा ज़्यादा होते हैं उनकी आईक्यू कितनी होती है छत्तीस से इक्यावन, और जो गंभीर मानसिक मंदता वाले बालक होते हैं उनकी आईक्यू कितनी होती है बीस से पैंतीस, और जो गहन मानसिक मंदता वाले बालक होते हैं उनकी आईक्यू कितनी होती है बीस से कम। आगे दोस्तों देखेंगे मंद बुद्धि बालकों की शिक्षा व्यवस्था। मंद बुद्धि जो बालक होते हैं उनकी शिक्षा व्यवस्था कैसी होनी चाहिए, उनकी शिक्षा व्यवस्था क्या होनी चाहिए, एक टीचर को क्या करना चाहिए देखेंगे। ऐसे बालकों को मूर्त सामग्री के साथ जोड़कर पढ़ाना चाहिए। जो मानसिक रूप से मंद बुद्धि बालक हों, ऐसे बालकों को मूर्त वस्तुओं से जोड़कर पढ़ाना चाहिए। मूर्त मीन्स क्या होता है दोस्तों, जो सामने स्पष्ट चीज़ें दिखाई देती हों वो मूर्त चीज़ें होती हैं। जैसे आप बच्चे को पर्यावरण की क्लास में है तो आप उनको ईवीएस पढ़ा रहे हैं तो दिखाएंगे कि सामने ये नीम का पेड़ है, तो आप नीम का पेड़ उसको दिखा दीजिए, ये होती हैं मूर्त चीज़ें। मान लो आपको ये नहीं करना है कि अमूर्त चीज़ें उसे दिखाएं या अमूर्त चीज़ों के बारे में जानकारी दें, तो बच्चा समझ नहीं पाएगा जो मंद बुद्धि बालक होगा। आप लोगों को, एक टीचर को क्या चाहिए, आप लोग भी वैसे टीचर ही हैं, टीचर ही होने वाले हैं, तो एक टीचर को चाहिए कि जो मंद बुद्धि बालक हो उनके लिए मूर्त चीज़ें, टीएलएम, ऐसी सारी चीज़ों का यूज़ करे। जैसे मान लो आप लोगों को पढ़ाना है कि ताजमहल कहाँ है, ताजमहल आगरा में है, तो आप बच्चे को ताजमहल दिखा दीजिए। आए मान के चलिए कि आप एक टीएलएम का यूज करें या एक चार्ट पे ताजमहल बना हो, तो आप बच्चे को दिखाइए कि ये ताजमहल है और ये आगरा में स्थित है, तो बच्चा बेहतर तरीके से समझेगा। अगर आप ओरल तरीके से बोल रहे हैं कि बच्चों ताजमहल आगरा में है, तो मानसिक रूप प्रतिभाशाली बालक और सृजनात्मक बालक या सामान्य बालक तो उस चीज़ को कैच कर लेंगे, जो लेकिन जो मंद बुद्धि बालक होंगे उन्हें ये चीज़ें क्लियर नहीं होंगी। तो दोस्तों यही होता है मूर्त सामग्री से जोड़कर पढ़ाना। तो ऐसे बालकों को मूर्त सामग्री से जोड़कर पढ़ाना चाहिए। अगला है एनसीएफ 2005 के अनुसार वास्तविक जीवन से जोड़कर शिक्षा देनी चाहिए। जो एनसीएफ 2005 राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 में प्रस्तावित हुई, उसका कहना है कि ऐसे बालकों को वास्तविक जीवन, जो उनका रियल एक्चुअल जीवन चल रहा है, उनके वास्तविक जीवन से जोड़कर जो उसके आस बच्चे के आसपास का वातावरण है उससे जोड़कर शिक्षा देनी चाहिए। आगे देखते हैं, ऐसे बालकों के लिए टीएलएम का आयोजन करना चाहिए। जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को ताजमहल वाला एग्जाम्पल दे दे के बताया है कि ऐसे बालकों के लिए टीएलएम मतलब टीचिंग लर्निंग मटेरियल, इसको टीएलएम बोलते हैं, या शिक्षण सहायक सामग्री। शिक्षण सहायक सामग्री क्या होती है दोस्तों, आप लोग ये भी देख लें। यहाँ पे जो आप टीचिंग के दौरान एक टीचर यूज़ करता है, जैसे टीएलएम में चाक डस्टर ये चीज़ें भी आ जाती हैं, और आप एक कोई टॉपिक पढ़ा रहे हैं उससे संबंधित अगर चार्ट लगा है तो वो भी टीएलएम के संदर्भ में यूज होगा, तो वो होता है हमारा टीएलएम। तो ऐसे बालकों को मूर्त, ये टीएलएम वाला मूर्त में ही आ गया कि ऐसे बालकों को टीएलएम का यूज़ करके आप कोई भी टॉपिक पढ़ा रहे हैं तो वहाँ पे टीएलएम यूज़ करें तो वो बच्चे बेहतर तरीके से समझेंगे उस चीज़ को। आगे है पाठ्यक्रम में हस्तशिल्प शिक्षा को बढ़ावा देना चाहिए। पाठ्यक्रम में दोस्तों क्या चाहिए कि हस्तशिल्प शिक्षा को बढ़ावा देना चाहिए। हस्तशिल्प शिक्षा से तात्पर्य क्या है दोस्तों कि जैसे आप मिट्टी के खिलौने, मिट्टी के बर्तन बच्चों से बनवा रहे हैं तो उस शिक्षा को बढ़ावा देना चाहिए, उससे बच्चे बेहतर तरीके से सीखेंगे और उस चीज़ को वो अच्छे से कर पाएंगे। तो आप ये होती है हस्तशिल्प शिक्षा की बच्चों से मिट्टी के बर्तन, मिट्टी के खिलौने, ऐसी चीज़ें बनवाना, तो ये इस चीज़ को बढ़ावा देना चाहिए ऐसी शिक्षा को। आगे देखते हैं, ऐसे बालकों के लिए, ऐसे बालकों के लिए एक से अधिक विधियों द्वारा शिक्षा देनी चाहिए। जो मंदबुद्धि बालक हों उनको ऐसा नहीं है एक टीचर को चाहिए कि उनको एक ही विधि द्वारा सिखाया जाए। अगर वो एक विधि से नहीं सीख पाते हैं तो उनको दूसरी विधि द्वारा सिखाना चाहिए। दूसरे मतलब एक से अधिक, दो तीन चार, आप जितनी विधियां टीचिंग में अपना रहे हैं तो उससे बच्चे बेहतर तरीके से ही समझेंगे। ऐसा नहीं करना है कि कोई एक पर्टिकुलर आप मेथड से पढ़ाए और पढ़ा के चले गए तो आप उस तरीके से बच्चा बहुत अच्छे तरीके से उस चीज़ को नहीं समझ पाएगा। तो एक टीचर को चाहिए कि ऐसे बच्चों को एक से अधिक विधियों द्वारा शिक्षा देनी चाहिए। आगे है, ऐसे बालकों के आत्मविश्वास को बढ़ावा देना चाहिए। जो मंदबुद्धि बालक हों, टीचर को चाहिए कि जो उनके आत्मविश्वास हो उसकी सराहना करनी चाहिए, उसको बढ़ावा देना चाहिए। तो ये थे दोस्तों मंदबुद्धि बालक, उनकी शिक्षा व्यवस्था और कैसी होनी चाहिए और मंदबुद्धि बालकों के प्रकार क्या होते हैं, इनके बारे में आप लोगों ने पढ़ा।
आगे देखेंगे अब हम लोग वंचित बालक। वंचित बालक या अलामंतित अलामंतित बालक, वंचित बालकों को ही अलामंतित बालक कहते हैं। वंचित बालकों को अलामंतित बालक कहते हैं। इनके बारे में हम लोग देखेंगे। डिफिनीशन क्या है वंचित बालकों की? ऐसे बालक जो जीवन को सुख सुविधाओं को प्राप्त करने में पीछे रह जाते हैं, वंचित बालक कहलाते हैं। जो दोस्तों, जो वंचित बालक होते हैं वो जीवन की सुख सुविधाओं को प्राप्त करने में पीछे रह जाते हैं, वंचित बालक कहलाते हैं। एक चीज आप लोग और याद रखना, वंचित बालकों से तात्पर्य क्या है? वंचित बालक मीन्स ये है कि वो किसी कारणवश शिक्षा से वंचित रह जाते हैं, अपनी जो नॉर्मली शिक्षा से कह लें या जीवन की और जितनी भी सुख सुविधाएँ होती हैं उस किसी कारणवश वंचित रह जाते हैं, वो वंचित बालक कहलाते हैं। ऐसा नहीं है वंचित बालक जो होते हैं इनकी आईक्यू कम होती है, आईक्यू से इनका कोई, इनका आईक्यू बिल्कुल मेंटेन रहता है, कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन वो जब समाज में क्या हो रहा है उन चीज़ों को देखते ही नहीं है तो उस, उस चीज़ का उनके अंदर विकास ही नहीं डेवलप हो पाता है। तो दोस्तों इसीलिए वो वंचित बालक कहे जाते हैं। अगर उनको चीज़ें सिखाई जाएंगी, उनको बताया जाएगा कि हाँ ये चीज़ ऐसे होती है, तो उनके दिमाग में, उनकी आईक्यू में ऐसा नहीं है कि उनकी आईक्यू कम होगी मंदबुद्धि बालकों की तरीके से तो वो सीख कम पाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। वो किसी कारणवश पीछे रह जाते हैं जो उन्होंने देखा ही नहीं है कभी। आप एग्जाम्पल के तौर पे समझिए, अगर आप कभी कोई चीज़ देखे ही नहीं है तो भले आप प्रतिभाशाली बालक हों या क्रिएटिविटी सृजनात्मक बालक हों, आप उन चीज़ों को नहीं कैच कर पाएंगे। तो वही होता है बिल्कुल वंचित बालकों के संदर्भ में, वो चीज़ किसी कारणवश वंचित रह जाते हैं, इसलिए उन चीज़ों को नहीं जान पाते, नहीं समझ पाते। अगला है ऐसे बालक, अगली डिफिनीशन है दोस्तों, ऐसे बालक जो आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक आदि रूप से अलामंत्रित समुदाय से आते हैं, वंचित बालक कहलाते हैं। ये अगली डिफिनीशन है। आगे देखते हैं दोस्तों, पोलमैन। पोलमैन ने क्या बोला है वंचित बालकों के संदर्भ में? वंचित, वंचन निम्न स्तरीय जीवन दशा की ओर संकेत करता है। जो वंचन होता है ये निम्न स्तरीय जीवन दशा की ओर संकेत करता है, जो बालक को सामाजिक एवं सांस्कृतिक उपलब्धियों को प्राप्त करने से रोकता है। दोस्तों वंचित बालकों के संदर्भ में जो वंचन है, वंचन से ही वंचित बना है, जो वंचन है ये निम्न स्तरीय जीवन दशा की ओर संकेत करता है, ये पोलमैन ने बोला है। और जो बालकों की सामाजिक एवं सांस्कृतिक उपलब्धियों को प्राप्त करने से रोकता है। आगे देखेंगे, आगे क्या है, विशेषता। आशा करता हूं दोस्तों इतनी चीजें आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हुई होंगी। वंचित बालकों की विशेषता क्या होती है इनके बारे में हम लोग देखेंगे कि वंचित बालकों की पहचान कैसे की जा सकती है। कम सामाजिक स्तर, जैसा कि मैंने बताया आप लोगों को अभी, ये किसी कारणवश, किसी कारणवश पीछे रह जाते हैं, जीवन की सुख सुविधाएं संस्कृतियों में पीछे रह जाते हैं, नहीं पहुंच पाते हैं, तो वही होता है इनका कम सामाजिक स्तर। सामाजिक स्तर इनका बहुत ही कम होता है।
अगला है, अगली विशेषता क्या होती है? शिक्षा के प्रति उदासीनता होती है, शिक्षा के प्रति इनमें उदा, उदासीनता पाई जाती है। और अगला क्या है दोस्तों, ऐसे बालकों में संवेगात्मक अस्थिरता की भावना होती है। जो वंचित बालक होते हैं ऐसे बालकों में दोस्तों संवेगात्मक संवेगात्मक अस्थिरता पाई जाती है। और क्या है, समायोजन प्रक्रिया का अभाव होता है। जो वंचित बालक होते हैं इनमें समायोजन प्रक्रिया बिल्कुल होती ही नहीं है। ऐसे आप समझ लीजिए ये समायोजन बिल्कुल नहीं कर पाते हैं, समायोजन का अभाव होता है। अगला है निराशावादी भावना पाई जाती है। ये बा, इन बालकों में जो वंचित बालक होते हैं इनमें निराशावादी भावना पाई जाती है। ये बालक बहुत ही जल्दी निराश हो जाते हैं। आगे है शिक्षा व्यवस्था क्या होनी चाहिए। वंचित जो बालक हों उनकी शिक्षा व्यवस्था कैसी होनी चाहिए? निःशुल्क तथा आवासीय शिक्षा, बिल्कुल सही बात है। जो वंचित बालक हैं, वंचित बालक कैसे, जो किसी कारणवश विद्यालय बेचारे नहीं आ पाते हैं, तो इनके लिए क्या करना चाहिए? वो कारण कुछ भी हो सकता है, चाहे फाइनेंशियल हो सकता है, चाहे स्कूल विद्यालय की दूरी डिस्टेंस ज़्यादा हो, ये हो सकता है। तो किसी कारणवश अगर वो अपने एजुकेशन से वंचित रह गए हों तो ये बालक होते हैं हमारे वंचित बालक। तो इनकी शिक्षा व्यवस्था कैसी होनी चाहिए कि इनको पहली बात निःशुल्क निःशुल्क तथा आवासीय शिक्षा। आवासीय शिक्षा मतलब विद्यालय में ही ऐसा कोई प्रबंध करना चाहिए कि बच्चे वहाँ रुक सकें। तो ऐसे बालक जो आवासीय और निःशुल्क शिक्षा उनको प्रोवाइड की जाएगी तो वो अपनी पढ़ाई में बेहतर हो सकेंगे, क्योंकि वो मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि ऐसा नहीं है कि उनकी आईक्यू कम होती है, वो किसी कारणवश नहीं पहुँच पाते हैं। तो ऐसे बालकों के लिए निःशुल्क एवं आवासीय शिक्षा का प्रबंध करना चाहिए। अगला है छात्रवृत्ति तथा अन्य आर्थिक सहयोग प्रदान करने चाहिए। छात्रवृत्ति और अन्य आर्थिक सहयोग प्रदान करने चाहिए ऐसे बालकों को, और ऐसे बालकों के माता-पिता को शिक्षा प्रदान करनी चाहिए। ये भी एक रीज़न रहता है कि वंचित बालकों के जैसे माता-पिता नहीं पढ़े लिखे हैं तो वो नहीं, उनको पढ़ाई लिखाई का कोई मतलब ही नहीं पता होता है, तो अपने बच्चों को भी नहीं पढ़ाना चाहते, बच्चों को भी नहीं इस विद्यालय भेजते हैं। तो यही होता है वंचित बालकों को। तो ऐसे बालकों को माता-पिता जो पेरेंट्स हों, एक टीचर को ये भी चाहिए कि उनको भी शिक्षा प्रदान करनी चाहिए, उनको भी मोटिवेट करना चाहिए कि ऐसा नहीं है, अब पढ़ाने से एजुकेशन आज के जीवन में कितना इंपॉर्टेंट है, तो उन लोगों को ये चीज़ें बतानी चाहिए, एक टीचर को ये चाहिए। अगला है इन बालकों के संपूर्ण विकास पर ध्यान देना चाहिए। एक टीचर को चाहिए कि इन बालकों के एक पक्ष को नहीं ध्यान देना चाहिए, इनके आर्थिक सामाजिक सारी पृष्ठभूमियों को देखकर इनके संपूर्ण सर्वांगीण विकास पर ध्यान देना चाहिए एक टीचर को, तो ये बालक बेहतर हो जाएंगे।
अगला है व्यवसायिक शिक्षा प्रदान की जाए। व्यवसायिक शिक्षा से तात्पर्य क्या है? व्यवसायिक शिक्षा मतलब जो सेल्फ डिपेंड, अपना कोई ऐसी इनको शिक्षा देनी चाहिए, ऐसे ऐसी शिक्षा के लिए इनको मोटिवेट करना चाहिए जैसे ये खुद के लिए, अपने लिए कुछ कमा खा सके। व्यवसाय, व्यवसायिक शिक्षा, व्यवसाय में अपना इन्वेस्ट कर सके, खेती कर सके, ऐसे इन, इन चीज़ों को, ऐसी शिक्षा को बढ़ावा देना चाहिए। तो ये हैं हमारे वंचित बालक, इनके बारे में हम लोगों ने पढ़ा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों की आज की क्लास पसंद आई होगी। आज की क्लास में हम लोगों ने मंदबुद्धि बालक most important topic है, most important topic है मंदबुद्धि बालक और वंचित बालकों के बारे में जानकारी प्राप्त की। दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को शेयर भी कीजिए। आप लोग दोस्तों हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों के लिए हिंदी, ज्योग्राफी, ज्योग्राफी की इस टाइम क्लासेस चल रही हैं, आप लोग देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण क्लासेस चल रही हैं, तो आप लोग उनको भी पढ़िए। हिस्ट्री की बहुत महत्वपूर्ण क्लासेस चल रही हैं, आप लोग वो भी पढ़िए, आप लोगों के लिए वो क्लासें भी बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए। विकास STUDY circle परिवार आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करता है। दोस्तों मिलते हैं अपनी अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। अभी इसमें, हाँ I think इसमें अभी समस्यात्मक बालक और जो अधिगम अक्षमता है उसके बारे में हम पढ़ेंगे कल की क्लास में। दोस्तों मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।